Welcome back नाज़रीन, welcome to Dr Moiz Lounge. बात हो रही थी लाइफ प्लानिंग पे और हम अभी बात करते हैं, इन्होंने बताया कि मैं चाहता था कि मैं ऑन the screen कुछ इस तरह काम करूं, ऐसा एस्थेटिक्स डिज़ाइन करूं या मैं कलर स्कीम्स करूं, लेकिन मैं ग्राफिक्स में ही उलझा रह गया। तो अब उस पर भी बात करें कि इंसान जो अपने साथ प्लान करता है तो कभी कभी अपने डिसीजंस के अंदर ही फंस के रह जाता है वो, क्योंकि मे बी उसको वो अपने डिसीजंस you know decisions के अंदर अपना फियर होता है और इनसिक्योरिटी होती है कि मैं अगर इसको इसको भी छोड़ दिया तो मे बी उसमें स्कोप है या नहीं है। तो फियर फियर एंड इनसिक्योरिटी पे भी हम बात करेंगे प्लानिंग के अंदर, लेकिन हमें कुछ ऑडियंस से पहले उनसे बात कर लेते हैं, then we will come to them.
बिल्कुल करें। ये भाई
जी आप लोग बताइए, आप कुछ यूथ पे बात करना चाह रही थी।
Assalamu alaikum. My name is Noreen Shams and I'm a journalist by profession.
Hmm
Uh, I would like to share my experience of my whole life, still whatever I have. Uh, in mass communication, I have come with my focus कि I have to become a journalist. So I just came in this field. I didn't get admission in university in morning shift, but that I then I have a full focus कि but मुझे तो करना है तो सिर्फ इसी में ही करना है। Then मैंने फिर ट्राई किया कि मैं इवनिंग में स्टार्ट करती हूँ उसको किसी तरीके से, तो then I get a place, है ना, मुझे वहाँ पे एक पोजीशन मिल गई। फिर मेरे साथ ये फोकस था कि जहाँ तक मेरे मेट्स चल रहे हैं, फिर मैं अगर चार साल तक इनके साथ ही पढ़ती रही तो मैं कितनी कामयाब रहूँगी, और मुझे अगर कुछ हासिल करना है, जैसे मुझे एक जर्नलिस्ट बनना है, तो मैं उसे किस तरीके से जल्दी हासिल कर सकती हूँ। तो just after my first semester I have started my job. I used to away twelve hours from my home and I have started my career with Aaj TV and Business Recorder. तो I'm just want to I just want to say कि being a teenager, I can also be hopeless by the hurdles whatever I have faced up till.
माशाअल्लाह,
Uh, so simple thing is that कि मेरा एक सिर्फ ये कोट था कि जो इंसान ख्वाब देखता है वो वही देखता है जो उन्हें पूरा करने की हिम्मत रखता हो।
वाह,
तो अब तक मैं अपने साथ देख रही हूँ कि बहुत से टीनेजर्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ तक पहुँच गई, एक जर्नलिस्ट बन गई, कॉलमिस्ट बन गई, लेकिन मेरे साथ जो दूसरे टीनेजर थे उन्होंने भी इस चीज़ को पढ़ा, पढ़ते हैं, अभी भी पढ़ते हैं, लेकिन वो अपने फोकस को बहुत जल्दी लॉस कर देते हैं। तो वो सजेस्टिव वेज क्या होते हैं जो शुरू में ही वो एक हर्डल्स
ठीक
हम्म एक्सेलेंट।
होपलेस हो जाते हैं, फिर सुसाइडल वेज में चले जाते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं।
ठीक है ठीक है, चलें आप बताइएगा कुछ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम एमन है और मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ और मैंने ये प्लान करा है कि मुझे डेंटिस्ट बनना है और that's it.
तो इतने तुम हंस हंस के बता रही हो, तुम हम सबको अपने दांत दिखा के बता रही हो तो मैं डेंटिस्ट बनना है, ये है चक्कर। मजाक कर रही हूँ, लेकिन वैसे ही कह रही थी क्या डेंटिस्ट बनना है तो अच्छी बात है, डेंटिस्ट बनना है फिर तो बनोगी डेंटिस्ट, बन रही हो डेंटिस्ट।
और जी इंशाअल्लाह। और इंसान को लाइफ प्लानिंग करनी चाहिए और अल्लाह ताला पर भरोसा रखना चाहिए।
ठीक,
That's it.
चलें गुड। आप बताइएगा कुछ।
कुछ नहीं। अच्छा जी, ये एक बड़ा चक्कर है, जब हम अपनी प्लान्स के बारे में सोचते हैं तो हम कहते हैं मैं ये होगा, मैं ये करूँगी, करूँगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। लेकिन जब आपने जो मेरी प्रोग्रामिंग की है, जब से मैं सुन रही हूँ, तो आप कहते हो उरूज ये हो रहा है, तू ये नहीं बोल ये होगा, या मैं तू ये मुझे ऐसे प्यार से कहते हैं, ये नहीं बोल ये होगा, ये हो रहा है। तो वो जो कंटिन्यूस फॉर्म होती है instead of the future tense, that really makes a difference. एक तो वो प्रेजेंट में मुझे जीने का, फॉर एग्जांपल आज शाम छः बजे में थोड़ी डिप्रेस थी कि एक चीज़ नहीं आ रही, एक मैसेज नहीं आ रहा है मुझे, एंड you said Urooj आ रहा है रास्ते में, समझ फंस गया कहीं पे आ रहा है, and eventually when I had it, you know, then it just it just changed everything.
थोड़ा सा हमें हमारे नाजरीन को असल में ज़हनी सतह बड़ी इंपॉर्टेंट है इस बात को समझने के लिए, और अगर हम किसी तरह ज़हनी सतह को ऊपर कर सकें हमारे नाजरीन की, और हम करेंगे डेफिनेटली, और हमें यकीन है कि वो असल में आपकी तो थी, बरसों की मुश्किलात ने नीचे ले आए इसको, तो आप ये बात समझेंगे।
हम्म हम्म करेंगे करेंगे। हम्म
एक प्रिंसिपल है अल्लाह के इस कायनात में बहुत सारे कवानीन हैं, बहुत सारे उसूल हैं, ज़वाबित हैं, जिसकी वजह से कायनात चल रही है।
हम्म
मैं अगर इसकी डिटेल में गया है तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, वक्त नहीं होगा। <clears throat> उनमें से एक प्रिंसिपल अल्लाह के इस कानून का, कायनात का, वो है लॉ ऑफ अट्रैक्शन।
हम्म
इंसान जो है वो अपने जैसे ही लोग अट्रैक्ट करता है अपनी ज़िंदगी में, और पसंद भी उसी को करता है। अब होता ही है कि जब आप अपने जहन में किसी मकसद को लेकर, चाहे लाइफ के मुख्तलिफ गोल्स और प्लानिंग के अंदर लेकर चलते हो, तो नॉर्मली आप उसको ये सोचते हो कि फ्यूचर में होगा, मिलेगा, आएगी, शादी होगी, फ़ोन करेगी, हाँ खुश रहूँगा, तो हमेशा आपका जहन जो है वो फ्यूचर टेंस में सोचता है।
हम्म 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 खुश रहूंगा, लड़ेगी नहीं,
<clears throat> अल्लाह के इस कानून को अपने लिए दोस्त बनाने के लिए, उससे माविनत हासिल करने का तरीका ये है कि जब आप किसी चीज़ को हासिल करने के बारे में सोचो, ये एक राज बता रहा हूँ, बड़ी ज़बरदस्त सीक्रेट है ये, तो उसको ये ना सोचो कि ये मिलेगी या मिलेगा या होगा, यूँ समझो हो रहा है।
हो रहा है। और एक और चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगी जो आपने ही सिखाई है, लेकिन अब मुझे पता है मुझे ज़्यादा चीज़ें याद रहती हैं तो मैं ज़्यादा ऐड कर देती हूँ कि हम जब भी प्लान करते हैं तो हम हम अक्सर नेगेटिवली प्लान करते हैं चीज़ों को अपने माइंड के अंदर कि ये ये चीज़ें मुझे नहीं करनी तो मैं गोल की तरफ जाऊँगा। यानी कि मुझे फॉर एग्जांपल लेट नहीं सोना, लेकिन फिर इवेंचुअल बेसिस आप लेट सोते हुए उठते हो, तो ये जो सर नहीं का जो हमारा माइंड है उसके बारे में हाँ, लेकिन इसको हम कल डिस्कस करेंगे।
दूसरी तरफ आ जाते हैं। अब दूसरा स्टेज ये है, कल डिस्कस करें।
आज का हमारा टाइम खत्म हो गया। Thank you so much आप सबका आने का, thank you so much show का पार्ट होने का।
अरे।
कल हम बात करेंगे जो हम अपनी प्लानिंग में नेगेटिव एस्पेक्ट रखते हैं माइंड में, हमारा जो नेगेटिव चैटर बॉक्स है कि हमें हम अपनी प्लानिंग में उन चीज़ों को ज़रूर हिस्सा बना के रखते हैं जो चीज़ें हमें नहीं चाहिए, जो चीज़ें चाहिए ही नहीं उसके बारे में सोचना क्या और उसको प्लानिंग का हिस्सा बनाना क्यों। लेकिन जो चीज़ें नहीं चाहिए अगर हम उसके बारे में सोचेंगे तो क्या हम उन्हीं चीज़ों का ट्रैक करेंगे? इसको हम कल डिस्कस करेंगे। आपसे होगी कल मुलाकात। जाने से पहले एक छोटी सी बात कि हो गया आपके पास अनलिमिटेड खाना लेकिन रहेगी भूख आपकी लिमिटेड, होंगे अनलिमिटेड डिज़ाइनर क्लोथ्स लेकिन इवेंट्स आपके पास होंगे सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड पहनने के लिए। सो प्लान करें कि आपने सेटिस्फाइड रहना है, हैप्पी रहना है। अनलिमिटेड लिमिटेड कुछ नहीं होता। अगर आपके पास वो चीज़ उस वक्त मौजूद है जब आप खुश हैं, सो that is it. आपसे कल मुलाकात, अपना ख्याल रखिएगा। Love you all and have a good night and over to you.
Thank you बेटा। नाज़रीन, ये सब्जेक्ट जो है ना, ये बहुत वास्ट है, <clears throat> इस पे हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, मगर एज़ यूजुअल एंड में कभी ना कभी मैं वाक़या आपको बताता हूँ, कभी कोई थॉट आपको देता हूँ। तो आज एक वाक़या बता रहा हूँ जो सच्चा वाक़या, और वो आ, मैं शाहिद हूँ इस बात का। कई साल पहले मैं लंदन में एक वर्कशॉप कर रहा था, सेंट्रल लंदन में। तो दो दिन का वर्कशॉप था, तो सेकंड डे लंच पर उस वर्कशॉप में दो पाकिस्तानी थी, एक खातून थी और एक साहब थे। खातून जो थी वो उस वर्कशॉप में इसलिए आई थी कि उनको बीमारी थी, उसको कहते हैं क्रोन क्रॉनिक फटीग सिंड्रोम, और उसका इलाज नहीं था, तो वो वर्कशॉप में आई थी। और दूसरे एक साहब थे, तो वो जो साहब थे उन्होंने दूसरे दिन सेकंड डे मुझे कहा कि लंच Moiz साहब मेरे साथ करें, क्योंकि जैसे ही वर्कशॉप ख़त्म होता लोग घेर लेते हैं तो बात नहीं। मैंने कहा चले, मैं नॉर्मली नहीं करता मगर चले लंच करते हैं। हम होटल से बाहर निकले, लंच के मेरे ख्याल में एक घंटे का वक्त था, तो उन्होंने कहा कि करीबी एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है वहाँ चलते हैं। मैंने कहा चलें। जब हम गाड़ी के पास आए तो देखा रोल्स रॉयस थी उनकी। रोल्स रॉयस आम गाड़ी नहीं होती, आप जानते हैं। आ, बंदा जो था वो कोई पैंतालीस या पचास साल की उम्र होगी उनकी, शायद पचपन हो। आ, आम से कपड़े थे। मैं गाड़ी में बैठा, हम लोग लंच करने गए। मुझे कहा Moiz साहब मैं आज आपको ज़िंदगी में अपनी कुछ बातें बताना चाहता हूँ। मैंने कहा जी फरमाइए। कहते जब मैं स्टूडेंट था उस वक्त मैंने प्लान करना शुरू कर दिया था, और ये मैं खुद गवाह हूँ इस बात का कि मैंने इस फील्ड में जाना है। <clears throat> मैंने इंजीनियरिंग की। जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था तो मैंने ये प्लान किया था कि जब मैं अपनी डिग्री कंप्लीट करूंगा तो मैं जॉब करूंगा। मैंने जॉब की। जब मैं जॉब में था तो मैंने ये प्लान किया था कि by the time I am forty years old, चालीस साल का जब मैं हो जाऊंगा, मैं जॉब नहीं करूंगा, मैं अपनी इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी फर्म खोलूंगा अपनी, और मैं एडवाइस दूंगा। कहता जब मैंने ये काम शुरू किया अपनी कंसल्टेंसी, चालीस साल की एज में मैंने जॉब छोड़ दिया। मैंने कहा फिर आप इतने पैसे बन गए? कहता मैंने प्लानिंग ऐसी की थी कि मुझे इस उम्र तक ये जॉब ख़त्म करनी है, अपना काम शुरू करना है, तो मैंने अपनी सेविंग अकॉर्डिंगली इस तरह की थी। जब मैंने अपनी कंसल्टेंसी फर्म ओपन की तो मैंने प्लान किया था कि इस फर्म को मैं पाँच साल चलाने के बाद इतने पैसे बना लूंगा कि मैं ज़िंदगी रिटायरमेंट के साथ गुजारूंगा। यानी मैं काम से रिटायर्ड, कभी किसी ने एडवाइस मांगी तो दे दी, मेरी कंपनी चलती रहे, मैं एक्टिव नहीं हूँगा, मैं सिर्फ ज़िंदगी को enjoy करूंगा।
और कहता है मैंने जो प्लान किया था एग्जैक्टली उसी तरह हो। I am sure उनकी ज़िंदगी में भी मुश्किलात आई होंगी। मगरिब में ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है। हम तो बड़े खुशनसीब हैं यहाँ पर, हम अपनी मर्ज़ी से ज़िंदा रहते हैं, जो चाहे कर लें, वहाँ नहीं होता। कानून के दायरे में रहते हुए बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखते हुए यकीनन उनको मुश्किल पेश आई होगी। मगर मैं हैरान हुआ कि उस शख्स ने अपनी ज़िंदगी की प्लानिंग मेरे साथ शेयर की और जिस तरह उसने प्लान किया था अल्लाह ताला ने मदद की और उसकी ज़िंदगी उस तरह गुजरी। ज़िंदगी में आपका प्लान कामयाब हो या नाकाम हो, that is not important. The important thing is ज़िंदगी को जीना सीखें। इस पे हम कल और परसों ज़रूर बात करेंगे कि ज़िंदगी गुजारने और जीने में क्या फ़र्क है। इस दुआ और उम्मीद के साथ परवरदिगार आपको ज़िंदगी में बेतहाशा खुशियाँ दे, तौफीक दे कि खुशियाँ दूसरों में बांटे। पाकिस्तान पाइंदाबाद।